नमस्कार दोस्तों, devvrat knowledgevilla में आप सभी का स्वागत और अभिवादन। आप देख रहे हैं कंप्यूटर network की हिंदी वीडियो सीरीज और सीख रहे हैं बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर network. आज के सेशन में दोस्तों हम डिस्कस करने वाले हैं Network Topology. दोस्तों आज से पहले हमने डिस्कस किया था network edge and network core. तो दोस्तों जब हमने network एज और network कोर डिस्कस किया था तो वहाँ पर home network, mobile network, enterprise network जैसे तरह तरह के network डिस्कस किए थे। तो अब दोस्तों हम अगर network की Topology डिफाइन करना चाहे कि Topology of a network क्या है, तो अगर आप समझ लीजिए कि यहाँ पर एक Home Netwok है तो यहाँ पर काफ़ी सारे डिवाइसेस जो है वो कनेक्टेड है राउटर के साथ। उसी तरह Mobile Network जो है यहाँ पर एक जो एंटेना है उससे कनेक्टेड है। यहाँ पर हालांकि कोई physical कनेक्शन नहीं है, लेकिन सिग्नल्स जो है वो कनेक्टेड रहते हैं वायरलेस फॉर्म में, ठीक है। यहाँ पर आप देख लीजिए एंटरप्राइज network है तो यहाँ पर दोनों टाइप के कनेक्शन से वायर्ड कनेक्शन भी है, वायरलेस कनेक्शन भी है, ठीक है। आ, कुछ राउटर से सर्वर्स लगे हुए हैं, डेस्कटॉप सिस्टम से, लैपटॉप सिस्टम से। यहाँ पर भी लोकल और रीजनल आईएसपी और नेशनल आईएसपी में भी तरह तरह के routers लगे हुए रहते हैं, ब्रिज लगे रहते हैं, यहाँ पर केबल्स लगे रहते हैं वायर कनेक्शन में। तो ये जो भी डिवाइसेस है या कंपोनेंट्स है उनको हम बोलते हैं network के एलिमेंट्स। तो network के एलिमेंट्स एक दूसरे के साथ किस तरह से जुड़ते हैं उनको बोलते हैं Network Topology. यानी कि Network Topology physical भी हो सकती है या तो लॉजिकल भी हो सकती है। जरूरी नहीं कभी कभार Wireless Network रहता है तो वहाँ पर कोई physical कनेक्शन नहीं रहता, ठीक है। तो Topology को हम ऐसा कह सकते हैं कि हमारा network किस तरह से बनता है या तो कैसा दिखता है, उनका स्ट्रक्चर कैसा है, उनको हम बोलेंगे Network Topology. Network एज और network कोर समझने के बाद दोस्तों हमने डिस्कस किया था Categories of network. यहाँ पर हमने network को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया था, local area network, metropolitan area network और Wide Area Network. अगर दोस्तों अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप आई बटन पर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं ताकि आपको Network Topology अच्छे से समझ में आ पाए। चलिए स्टार्ट करते हैं Network Topology. Network Topology दो तरह की रहती है दोस्तों, जैसे कि हमने कहा physical और लॉजिकल। Physical Topology में क्या होता है तो Physical Topology जो भी कंपोनेंट्स लगे रहते हैं, जैसे कि हमने डिस्कस किया Logical Topology क्या है? तो Logical Topology हम मान सकते हैं कि डेटा फ्लो, यानी कि कोई दो पॉइंट के बीच में किस तरह से डेटा एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ट्रैवल करता है। Physical कंपोनेंट्स में अगर दोस्तों देखें तो डिवाइसेस, डिवाइसेस क्या होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया कंप्यूटर से, laptops है, केबल से, राउटर से, ब्रिज है, जो एक, एक दूसरे से network में जुड़े हुए रहते हैं। अगर हम केबल्स की बात करें दोस्तों तो केबल्स भी तरह तरह के रहते हैं कि कोएक्सियल केबल होता है, ट्विस्टेड पेयर केबल होता है, फाइबर ऑप्टिक्स केबल होता है। ये सभी केबल्स को हम बारी बारी डिटेल में डिस्कस करेंगे जब हम ट्रांसमिशन मीडिया डिस्कस करेंगे तब गाइडेड मीडिया में। दूसरा होता है लोकेशन। अगर मान लीजिए कि हम आ, सिर्फ एक ही कैंपस के लिए network डिजाइन कर रहे हैं तो हम उनको कैटेगराइज करेंगे Local Area Network में, तो उस तरह के हम डिवाइस चूज करेंगे जिनकी कैपेसिटी सिर्फ मान लीजिए हंड्रेड मीटर तक है। अगर हम MAN के लिए डिवाइस चूज करते हैं तो हम हाई कैपेसिटी के डिवाइस चूज करेंगे जिनकी कॉन्फ़िगरेशन हाई रहती है, कैपेसिटी हाई होती है, क्योंकि हम पूरी सिटी के लिए एक्सपांड करना चाहते हैं। तो ये बन गई हमारी Physical Topology. अब अगर देखें Logical Topology में क्या है तो हम वहां पर कंसिडर करेंगे कि डेटा कैसे फ्लो होता है। तो वहां पर क्या होगा कि डिस्टेंस हम देखेंगे कि सिर्फ एक ही कैंपस के लिए करना है, पूरे सिटी के लिए करना है, तो डिस्टेंस जितना होगा उस तरह की हम कैपेसिटी रखेंगे हमारे सिग्नल्स की, जो भी सिग्नल्स हम ट्रांसमिट करेंगे, ठीक है। तो जब डेटा जो है सेंडर से रिसीवर तक पहुंचता है तो बीच में काफ़ी सारे इंटरमीडिएटरी पॉइंट से पास होता है, ठीक है। तो डिस्टेंस भी यहाँ पर network में इफेक्ट करता है कि दो पॉइंट के बीच में कितना डिस्टेंस है, इंटरमीडिएटरी नोड के बीच में कितना डिस्टेंस है, सेंडर और रिसीवर के बीच में कितना डिस्टेंस है। सिग्नल टाइप्स, तरह तरह के सिग्नल्स हम यूज़ कर सकते हैं, रेडियो सिग्नल्स यूज़ कर सकते हैं, माइक्रोवेव यूज़ कर, कर सकते हैं, इंफ्रारेड यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये सिग्नल्स के जो टाइप है, जब हम वायरलेस मीडिया डिस्कस करेंगे, अनगाइडेड मीडिया, तब हम डिटेल में डिस्कस करेंगे बारी बारी सभी सिग्नल्स के ऊपर। और रहता है ट्रांसमिशन रेट। मान लीजिए कि आप internet एक्सेस कर रहे हैं तो आप आपने सुना होगा कि आप टेन एम बी पी एस की स्पीड से network एक्सेस कर रहे हैं, वन जी बी पी एस की स्पीड से internet यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो ये एक्चुअल में होता है डेटा की बैंडविड्थ, यानी कि आ, कितना डेटा ट्रांसमिट हो रहा है और कितना डेटा रिसीव हो रहा है, ठीक है। जब डेटा ट्रांसमिट होता है तो उनको बोलते हैं ट्रांसमिशन रेट, ठीक है। तो ये बन गई हमारी Logical Topology. आशा रखता हूँ दोस्तों कि आप समझ पा रहे हैं कि Physical Topology क्या है और Logical Topology क्या है। चलिए शुरू करते हैं पहले Local Area Network से Physical Topology में कि Local Area Network में किस तरह की Topology बन पाती है। तो सबसे पहले हम बनाएंगे सिंपल सी Topology, Bus Topology. यहाँ पर एक बस की जगह हम बैकबोन केबल यूज करेंगे और उस केबल से सारा कंप्यूटर को जोड़ देंगे।
उसके बाद हम बनाएँगे Star Topology, जिनमें एक सेंट्रली हब लेंगे और हब से सभी computers को जोड़ देंगे। उनके बाद बनाएँगे Ring Topology, जहाँ पर सारे डिवाइसेस को हम सर्कुलर रिंग से एक दूसरे के साथ जोड़ देंगे। और लास्ट में हम बनाएँगे Mesh Topology, जिनमें सभी computers को हम एक दूसरे से कनेक्ट करेंगे। ठीक है, तो ये जो चार Topology है ये हम बनाएँगे Local Area Network के लिए। इनमें भी हम वेरिएशन करके मान लीजिए कि किसी दो Topology का और दो से ज़्यादा Topology का हम एक दूसरे से कॉम्बिनेशन करके हाइब्रिड Topology भी बना सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गई Local Area Network के लिए Topology. सभी टोपोलॉजीज को हम वन बाय वन बारी बारी डिटेल में डिस्कस करेंगे। आ, सभी Topology के लिए एक सेपरेट वीडियो बनाएँगे। तो आशा रखता हूँ कि आप लोग devvrat knowledgevilla से जुड़े रहेंगे। आभार, धन्यवाद।